नमस्कार, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल Kumar Finance पर। कोरोना के सेकेंड वेव की वजह से इंडियन प्राइमरी मार्केट में एक पॉज आया था, जिसकी वजह से अप्रैल और मई के महीने में जो आईपीओ पहले से लाइनअप थे प्राइमरी मार्केट में आने के लिए वो नहीं आ पाए। लेकिन जून में जैसे ही कोरोना के केसेस कम आते हुए दिखे, एक बार फिर से बहुत सारे आईपीओ प्राइमरी मार्केट में हिट करने के लिए तैयार हैं। और इस कड़ी में सबसे पहले तीन आईपीओ 14 जून 2021 को आ रहे हैं, जिनका नाम सोना बीएलडब्ल्यू, नवोदय और श्याम मेटलिक्स है, जिस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं और उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आप इन तीनों आईपीओ में इंटरेस्टेड है और उसके बारे में जानना चाहते हैं, उस लिंक के थ्रू जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए 16 जून को भी कुछ आईपीओ इंडियन प्राइमरी मार्केट में आने वाले हैं, जिसमें एक है डोडला डायरी लिमिटेड, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम Dodla dairy limited IPO का एनालिसिस करेंगे, पिछले कुछ सालों का फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेंगे, इसका ओपनिंग और क्लोजिंग डेट क्या है, ग्रे मार्केट में इसको लेकर क्या प्रेडिक्शन किया जा रहा है, एक्सपर्ट का क्या ओपिनियन है इस आईपीओ के बारे में, और क्या इस आईपीओ का स्टॉक मार्केट में प्रीमियम लिस्टिंग होगा या डिस्काउंटेड लिस्टिंग होगा, ये पूरा डिटेल हम इस वीडियो में जाने। उसके पहले मैं कहना चाहूंगा, अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हैं इस चैनल पर और आपको यहाँ का कंटेंट पसंद आता है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी कोई वीडियो स्टॉक मार्केट के रिलेटेड इस चैनल पर अपलोड हो, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। डोडला डायरी लिमिटेड जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है, ये एक इंटीग्रेटेड डायरी कंपनी है जो साउथ इंडिया बेस्ड है और उन्नीस सौ पंचानवे में इनकॉर्पोरेट हुई थी। इसके बिजनेस की बात करें तो ये कंपनी मिल्क और अदर डायरी प्रोडक्ट्स का प्रोक्योरमेंट, प्रोसेसिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग करती है। ये कंपनी बहुत टाइप के मिल्क का प्रोसेसिंग और सेल्स करती है, जैसे standardised, toned, double toned milk और दूसरे टाइप के कुछ डायरी प्रोडक्ट्स जैसे कर्ड, बटर, घी, ice cream, flavoured milk etcetera. Dodla dairy का जो इंडिया में ऑपरेशन चलता है, मेनली ये डोडला ब्रांड के अंदर चलता है, जबकि इंडिया के बाहर भी कुछ देशों में इस कंपनी का प्रेजेंस बना हुआ है, जहां पर यह कंपनी केसी प्लस ब्रांड के नाम से जानी जाती है। फिलहाल डोडला डायरी का इंडिया में प्रेजेंस देखें तो ये कंपनी तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु और महाराष्ट्र है, जहां पर इसका स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है। इसके अलावा ओवरसीज मार्केट की बात करें तो ये कंपनी युगांडा और केन्या जैसे देशों में अपने बिजनेस को ऑपरेट कर रही है। फिलहाल इस कंपनी के पास तेरह प्रोसेसिंग प्लांट्स है, जहां पर यह कंपनी मिल्क का पैकेजिंग और बहुत सारे dairy based value added products का मैन्युफैक्चरिंग करती है। इस कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी है और उसके तहत फिलहाल इसके 40 सेल्स ऑफिसेज हैं, 3336 डिस्ट्रीब्यूशन एजेंट्स हैं, आठ सौ तिरसठ मिल्क डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और चार सौ उनचास प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं अक्रॉस द 11 स्टेट्स जो इंडिया में सिचुएटेड है।
Dodla Dairy के कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो इसका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो काफ़ी लार्ज है। इंडिया के साउथर्न रीजन में ये एक लीडिंग डायरी प्लेयर है। इसका स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। इसके पास इंटीग्रेटेड बिजनेस मॉडल के साथ ही स्ट्रिंजेंट क्वालिटी कंट्रोल प्रोसीजर भी है और इसके पास एक्सपीरियंस्ड मैनेजरियल टीम है। करंट टाइम में इस कंपनी के प्रमोटर्स डोडला सुनील रेड्डी, डोडला सेसा रेड्डी और डोडला फैमिली ट्रस्ट हैं। इस कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखें तो यहाँ पर तीन सालों का डेटा अवेलेबल है। 31 मार्च 2018 एनुअल रिपोर्ट से लेके 31 मार्च 2020 तक का। इस पीरियड में कंपनी का टोटल एसेट्स लगभग 6090 मिलियन से बढ़ के 8003 मिलियन तक पहुंच जाता है। टोटल रेवेन्यू इन तीन सालों में 15,970 मिलियन से बढ़ के इक्कीस हज़ार चार सौ छप्पन दशमलव चार नौ मिलियन हो जाता है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इस कंपनी का पाँच सौ अड़सठ दशमलव पाँच चार से बढ़ के चार सौ अंठानवे दशमलव सात एक मिलियन तक पहुंच जाता है इकतीस मार्च 2018 एनुअल रिपोर्ट से लेके 31 मार्च 2020 एनुअल रिपोर्ट तक। यानी अब तक देखा जाए तो कंपनी ठीक ठाक ही नजर आ रही है, चाहे इसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो या जिस बिजनेस में ये कंपनी काम कर रही है, जिस रीजन में इस कंपनी का प्रेजेंस है, इन सारे मामले में। आईपीओ इशू करने के पीछे जो ऑब्जेक्टिव बताया गया है इसके मैनेजमेंट द्वारा, इस कंपनी के ऊपर फिलहाल थोड़ा सा कर्ज है, उसको वो पे करना चाहते हैं या तो पार्शियली या कम्प्लीटली। करंट टाइम में इनको फाइनेंशियल कैपिटल एक्सपेंडिचर की कुछ रिक्वायरमेंट है, उसको ये फुलफिल करना चाहते हैं और कुछ अदर कॉर्पोरेट पर्पजेज हैं जिसके लिए आईपीओ के थ्रू जो भी फंड कलेक्ट होगा उसको यूज किया जाएगा। Dodla Dairy के आईपीओ का ओपनिंग डेट 16 जून 2021 रखा गया है, जबकि 18 जून 2021 को इसके आईपीओ का क्लोजिंग डेट है। Issue type book built issue IPO है। फेस वैल्यू फिलहाल दस रुपये पर इक्विटी शेयर रखा गया है। आईपीओ का प्राइस बैंड चार सौ इक्कीस रुपया से चार सौ अट्ठाईस रुपये पर इक्विटी शेयर रखा गया है। मार्केट लॉट इसका 35 शेयर्स का होगा, यानी अगर आप इस आईपीओ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं मिनिमम आपको 35 शेयर्स लेने होंगे। मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी 35 शेयर्स हैं, यानी एक लॉट कम से कम आपको अप्लाई करना होगा अगर आप इस आईपीओ को बाई करना चाहते हैं तो। और इसका लिस्टिंग बीएसई और एनएसई दोनों जगह होने वाला है। Dodla Dairy IPO का टेंटेटिव टाइम टेबल हम देखें तो जैसा कि हमने देखा आईपीओ का ओपन डेट इसका 16 जून 2021 है। आईपीओ क्लोजिंग डेट 18 जून 2021 रखा गया है। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट डेट 23 जून 2021 का है, यानी जिस एप्लीकेंट को भी आईपीओ मिलेगा उसको 23 जून 2021 को अलॉट किया जाएगा। अगर सपोज किसी को आईपीओ ये नहीं मिल पाता है उसके लिए रिफंड का इनिशिएशन 24 जून 2021 को लिया जाएगा। जिसको भी आईपीओ अलॉट हो जाएगा उसके Demat अकाउंट में 25 जून 2021 को क्रेडिट कर दिया जाएगा और स्टॉक मार्केट में इसका लिस्टिंग 28 जून 2021 को किया जाएगा।
As a retail individual investor अगर आप इस आईपीओ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कम से कम आपको एक लॉट के लिए अप्लाई करना होगा जिसमें 35 शेयर्स आएंगे और उसका वैल्यू 14,980 के आसपास होगा। अगर आप एक लॉट से ज़्यादा इस आईपीओ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, मैक्सिमम आप 13 लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं जिसमें 455 शेयर आएंगे और उसका टेंटेटिव वैल्यू एक लाख चौरानवे हज़ार सात सौ चालीस रुपया होगा। फिलहाल डोडला डायरी 520 करोड़ रुपया के लिए आईपीओ ला रही है मार्केट में, जिसमें 50 करोड़ रुपया का फ्रेश शेयर इशू होगा और ऑफर फॉर सेल यानी ओएफएस के थ्रू करीब एक करोड़ नौ लाख पचासी हजार चार सौ चौवालीस शेयर इशू किए जाएंगे। ग्रे मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ओपिनियन तो नहीं आ रहा है इस आईपीओ के बारे में, फिर भी करंट टाइम में ये 75 टू 80 प्रीमियम रेट पर ट्रेड कर रहा है, जो सिग्नल देता है स्टॉक मार्केट में इसका लिस्टिंग 18 से 20 परसेंट अपसाइड हो सकता है। अनऑफिशियल मार्केट में देखा जाए तो डीलर्स का व्यू इसके बारे में मिक्स आ रहा है, क्योंकि कुछ का मानना है इसके आईपीओ का प्राइस थोड़ा सा कम रखा गया है, जबकि कुछ का मानना है इस आईपीओ का प्राइस काफ़ी एग्रेसिव रखा गया है। हालांकि ओवरऑल कंक्लूड करके समझा जाए तो ऐसा माना जा रहा है इसका स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग डिसेंट गेन के साथ हो सकता है। अभय दोषी जो कि एक्सपर्ट और अनलिस्टेड एरेना डॉट कॉम के फाउंडर हैं, उनके अनुसार इस कंपनी का बिजनेस फ्लैट ट्रेजेक्टरी पे चल रहा है और फिलहाल इनके पास ऐसा कोई प्लान भी नज़र नहीं आ रहा है जिसके तहत ये कहा जाए ये अपने बिजनेस का एक्सपेंशन करना चाहते हैं। अभय दोषी के ओपिनियन को माना जाए तो इस आईपीओ का स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग थोड़ा सा गेन के साथ देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसका प्राइस हायर साइड नहीं रखा गया है।
ये रहा डोडला डायरी लिमिटेड आईपीओ के बारे में जानकारी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस आईपीओ में और अप्लाई करना चाहते हैं, मेरे हिसाब से आपको 17 जून तक वेट करना चाहिए, क्योंकि अगर इसका स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग प्रीमियम होने वाला होगा, निश्चित ही ये ओवर सब्सक्राइब होगा और तब उस कंडीशन में इस आईपीओ के लिए अप्लाई करें, क्योंकि जब तक कोई आईपीओ बहुत ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब नहीं होता उसका लिस्टिंग स्टॉक मार्केट में प्रीमियम नहीं देखने को मिलती। अगर ये अंडर सब्सक्राइब या एवरेज सब्सक्राइब रह जाता है, मेरे हिसाब से आपको इस आईपीओ को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ऐसे कंडीशन में स्टॉक मार्केट में इसका लिस्टिंग डिस्काउंटेड प्राइस पर ही देखने को मिलेगा। अब बात किया जाए इस आईपीओ के लिए कैसे अप्लाई किया जा सकता है, तो अगर आप पुराने प्लेयर हैं स्टॉक मार्केट के लिए आपको पूरी जानकारी होगी, इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। लेकिन अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जो भी आपके पास Demat अकाउंट होगा वहां पर आपको एक आईपीओ का ऑप्शन जरूर दिखेगा, उस ऑप्शन में जाकर इस आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं जो टाइम फ्रेम दिया है उस पीरियड में। बाकी अगर आप कोई इशू फेस करते हैं, अपने Demat अकाउंट कंपनी के कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं, वहां से आप सपोर्ट ले सकते हैं और उनके दिए हुए सजेशन के साथ आगे बढ़ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। फिर भी मैं कहना चाहूँगा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस करके उनके साथ जरूर शेयर करें अपने सर्किल में जो डोडला डायरी लिमिटेड के आईपीओ में इंटरेस्टेड हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।